नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का youtube Channel में। दोस्तों, आज मैं इस सेशन के ज़रिए जो भी दोस्त नया चैनल बनाने की कोशिश में है या जो नए यूट्यूबर हैं उनके सामने मैं कुछ बातें शेयर करना चाहूँगा। कुछ कन्फ्यूज़न जो है उसको मैं क्लियर करना चाहूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, आपको 12 महीने में 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लेने हैं। इसके अलावा 4000 पब्लिक वॉच टाइम जो है वो कंप्लीट कर लेना है, 4000 घंटे। दोस्तों, नया यदि आप youtube Channel बना लिए हैं और वीडियो बनाकर अपलोड भी कर रहे हैं, है ना, तो उसमें मुख्य कुछ कुछ बातें हैं जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा। तो सबसे पहले आप जब चैनल बना रहे हैं तो अपने चैनल को वेरीफाई कर लीजिए, अपने मोबाइल नंबर के थ्रू वेरीफाई कर लीजिए, ईमेल के थ्रू वेरीफाई कर लीजिए। इसके अलावा आप जब चैनल बना रहे हैं, बना लिए हैं और YouTube पर वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो आप वीडियो के टाइटल्स क्या होंगे, वीडियो के Thumbnails कैसे होंगे, डिस्क्रिप्शन में आपको क्या लिखने हैं, इसके अलावा मेन इंपॉर्टेंट बात आपका वीडियो कैसा होगा, है ना, इन सारी बातों पर डिपेंड करता है कि एक सक्सेसफुल यूट्यूबर या एक अच्छा वीडियो, अच्छा अर्निंग वाला वीडियो हम कैसे अपलोड करें। इसके अलावा बात आती है कि यदि हम चैनल क्रिएट कर रहे हैं, चैनल का नाम बना रहे हैं, अभी अभी चैनल के नाम के बारे में सोच रहे हैं, तो वैसे यूट्यूबर के लिए मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि आप किस तरह के वीडियो, किस तरह के इन्फॉर्मेशन अपने चैनल के ज़रिए लोगों के बीच में शेयर करना चाहते हैं, ये पहले डिसाइड कर लीजिए। उसके बाद ही चैनल का नाम रखिए। उसी के आधार पे इस चैनल का नाम अपना जो रखना है उसको रखिए। जैसे कोई आयुर्वेद से रिलेटेड चैनल बनाता है तो आयुर्वेद से रिलेटेड उसका नाम होना चाहिए, या कोई है कि न्यूज़ से रिलेटेड बहुत सारे जो न्यूज़ हैं, कहाँ क्या हो रहा है, कौन सी घटना घट रही है, इससे रिलेटेड कोई जानकारी देना चाहता है अपने चैनल के ज़रिए, तो वो न्यूज़ से रिलेटेड उस चैनल का नाम रख सकता है। इसके अलावा कोई पढ़ाई से रिलेटेड, जैसे ज्योग्राफी पढ़ा रहा है या हिस्ट्री पढ़ा रहा है, या किसी क्लास से रिलेटेड है, जैसे फर्स्ट से लेकर फिफ्थ क्लास तक के करा रहा है या फिफ्थ से लेकर नाइन्थ क्लास तक के कोचिंग करा रहा है ऑनलाइन, तो उसको उस तरह से उसके चैनल का नाम रखना होता है। मतलब जैसा आप कंटेंट रखना चाहते हैं वीडियो में, जिस तरह की बातें आप शेयर करना चाहते हैं लोगों के बीच में, आपके चैनल का नाम भी उसी तरह का होना चाहिए। ये, ये भी एक इम्पैक्ट डालता है लोगों पर और आपके वीडियो को सक्सेसफुल और आपके चैनल को सक्सेसफुल होने पर ये भी इम्पैक्ट डालता है चैनल का नाम।
अब इसके बाद बात करते हैं हम चैनल जो वीडियो आप बनाए हो, वीडियो का टाइटल। वीडियो का टाइटल ऐसा रखना है कि लोगों को समझ में आए, सिंपल हो, लोगों को समझ में आए और वो अट्रैक्ट कम से कम करे। और ये भी बात का ध्यान रखना है कि आपने वीडियो में जो दिखाया है, वीडियो में जिस तरह का इन्फॉर्मेशन आप शेयर किए हैं, आपके वीडियो का टाइटल भी उसी आधार पे होना चाहिए। ऐसा ना हो कि वीडियो का टाइटल कुछ और है और वीडियो में हमने कुछ और दिखा दिया। तो थोड़ा एक्साइट वाला चीज़ हम लिख दिए, लोग उसको खोले, अरे भाई क्या है, थोड़ा सा खोल के हम देख लें, ट्राई कर लें। जैसे ही हम खोले पता चला वो तरीके हम तो टाइटल में कुछ और लिखा हुआ है यार इसके, और वीडियो में कुछ और दिया हुआ है। तो एक बार तो वो व्यू गेन कर लेगा, बट आगे चल के आपका जो इम्प्रेशन है चैनल का, वो लोगों के बीच में गलत इम्प्रेशन डालेगा। तो इस बात से बच कर रहें, जो भी वीडियो में आप दिखाएं वही आप वीडियो का टाइटल रखें। ये सेकंड बात हो गई। उसके बाद थर्ड बात जो है, वीडियो का Thumbnails. वीडियो का Thumbnails भी डिपेंड करता है कि आपके अंदर वीडियो के अंदर आपने क्या दिखाया है, कौन सी बातें शेयर की है, उससे रिलेटेड। मतलब Thumbnails जो है वो एक तरह से ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है आपके वीडियो के कंटेंट्स के। ग्राफिक्स के रूप में, इमेज के रूप में वो दिखा रहा है कि आप जो है वो वीडियो में क्या दिखाना चाह रहे हैं या क्या दिखाए हैं, वो आपको एक चित्र में, एक ग्राफ में बनाकर आपने उसमें बता दिया है। तो Thumbnails का भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, उसको इस तरह से अट्रैक्टिव बनाइए कि लोग उस पर क्लिक करने के लिए, उस वीडियो को ऑन करने के लिए एक्साइट हो जाए। ऐसा ना हो कि Thumbnails में भी कुछ और दिखा दिए और वीडियो के अंदर कुछ और डाल दिए, नहीं, ये बात नहीं करना है। उसके बाद नेक्स्ट बात जो है डिस्क्रिप्शन। आप जो भी वीडियो डाल रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन जो है वो भी इम्पैक्ट डालता है। डिस्क्रिप्शन में भी आप शुरू में आप लिख सकते हो, उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी दे दीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो कि वीडियो ऑन करते हैं, वीडियो को पॉज भी कर देते हैं, पहले देख लेते हैं इसमें क्या जानकारी दी गई है, डिस्क्रिप्शन को ऑन कर लेते हैं, वो देखते हैं अच्छा ये काम लायक जानकारी है तो वीडियो को खोल के देख लेते हैं। डिस्क्रिप्शन में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके ऊपर मैं एक अलग से भी वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए। इसमें बहुत सारी जानकारी देनी होती है, टाइमिंग देना होता है, जैसे इतने से इतने टाइम के लिए ये हमने कंटेंट डाला है, इतने से इतने स्लाइड पर हमने ये कंटेंट डाला है, ये सब की जानकारी भी हम दे सकते हैं। इसके अलावा इसमें Hash tag हम लगाते हैं, तो कैसे Hash tag लगाना है, ये सारी की जानकारी हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। फ़िलहाल में डिस्क्रिप्शन में वैसी ही जानकारी दीजिए जो आप वीडियो में डाले हैं, वीडियो में आप दिखा रहे हो लोगों को, उसकी थोड़ी सी जानकारी संक्षिप्त में अपने डिस्क्रिप्शन में लिख दें। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में आप डिस्क्लेमर भी दे सकते हो, है ना, डिस्क्रिप्शन में दे देना चाहिए।
और जो सोर्सेज हैं, जैसे इमेज आप कोई यूज कर रहे हो नेट से उठाकर या किसी तरह का है, तो उसके सोर्सेज भी डाल दीजिए ताकि कॉपीराइट का मामला ना आए। नेक्स्ट बात आती है आपकी सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है वो है टैग, वीडियो का टैग। मतलब एक ऐसा टैग रखना है कि वो भी आप जो वीडियो में दिखा रहे हो उससे रिलेटेड होना चाहिए टैग। ये नहीं कि वीडियो में आप कुछ और दिखाए हैं और टैग में आप कुछ और डाल रहे हैं, तो ये काम नहीं करना है। और टैग को कॉपी पेस्ट तो नहीं करना है। बहुत सारे ऐप्स हैं जो कि आप उसके ज़रिए दूसरे के वायरल वीडियोस को के टैग को आप देख सकते हो क्या क्या टैग है और उसको आप उसमें कॉपी करके डाल सकते हो। नहीं, ऐसा हमको नहीं करना है, ठीक है। थोड़ा सा मेहनत लगेगा वीडियो को वायरल करने में, एक सक्सेसफुल यूट्यूबर बनने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। मैं अपने बारे में भी आपको बताऊंगा, थोड़ा सा पहले ही जानकारी दे दूँ। तो टैग भी इम्पोर्टेंट चीज़ है, टैग का भी चुनाव अच्छी तरह कीजिए और अच्छे अच्छे टैग डालिए इसमें, है ना, वीडियो से रिलेटेड। इसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है आपका वीडियो का कंटेंट और रिप्रेजेंटेशन। ये एक स्किल है जिसको कि आपको अपने में बनाना होगा। यदि सब में एक जैसा स्किल नहीं होता है, बहुत लोग होते हैं क्रिएटिविटी होती है उनमें, लेकिन बहुत लोग नहीं होते हैं। तो क्या जो नहीं है क्रिएटिविटी जिसमें नहीं है वो क्या सफल यूट्यूबर नहीं बन सकते हैं? ऐसी बात नहीं है, क्रिएटिविटी लाई जा सकती है, थोड़ा सा मेहनत करना होगा इसके लिए आपको, है ना। तो वीडियो का जो कंटेंट है उसका सही चुनाव कीजिए और जेन्युइन बातें ही बताइए। इसके अलावा रिप्रेजेंट करने का तरीका, जैसे किसी इमेज को, आपके वीडियो में कोई इमेज है उसको कैसे रिप्रेजेंट करना है, क्या उसमें एनिमेशन होना चाहिए, लेफ़्ट कॉर्नर से आकर इधर आना चाहिए या राइट कॉर्नर से आना चाहिए या सीधे से बूम कर जाना चाहिए, मतलब किस तरह से रिप्रेजेंट करें, क्या हम करें उसके ऊपर कि व्यूअर पे अच्छा इम्पैक्ट पड़े, इस बात की आपको जानकारी होनी चाहिए, है ना। तो ये तो हो गई सारी बातें वीडियोस के ऊपर, चैनल के ऊपर। तो इन सारी बातों का एक ही सारांश, आप फिर से इसको आप रिवर्स करके आप इसको सुन सकते हैं मेरी बातों को। सारी बातों का एक ही सारांश आ रहा है कि आप एक जेन्युइन वीडियो ही बनाइए और जो वीडियो में कंटेंट डालिए वही आपका टाइटल होना चाहिए, डिस्क्रिप्शन में भी वही चीज़ होना चाहिए, Thumbnails भी उसी प्रकार का होना चाहिए, Tags भी उसी प्रकार के होने चाहिए। तब जाके आपका एक वीडियो जो है व्यूअर पर, सब्सक्राइबर पर या नए व्यूअर पर, नए सब्सक्राइबर पर इम्पैक्ट डालेगा। तो आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा कि मैं अपने YouTube Channel को 2019, 6 सितंबर 2019 से मैं अपने YouTube Channel पर वीडियो डालना चालू किया हूँ। हालांकि मेरा चैनल बहुत दिनों से बना हुआ था, लेकिन मैं वीडियो नहीं डाल रहा था। बहुत सारे लोग हैं जीमेल बनाते हैं, YouTube खोले हुए हैं, तो क्रिएट चैनल पर क्लिक कर देते हैं, चैनल बन जाता है। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो मैं अपने चैनल पर जो वीडियोज़ है वो 6 सितंबर 2020 से डालना चालू किया हूँ। इसके बाद मेरा जो चैनल है वो लास्ट जून कह सकते हैं, 27 या 28 जून, 28 जून, 28 जून 2021 को मेरा जो चैनल है वो मोनेटाइज हो गया। आप सभी व्यूअर के कारण ही ये सारा हो पाया है, है ना। तो मेरे चैनल पे कुछ जैसे कि आयुर्वेद से रिलेटेड जानकारियाँ मैं देता रहता हूँ। इसके अलावा एक नेटवर्किंग कंपनी है Asclepius wellness private limited company AWPL, उसके प्रोडक्ट्स, उसके टेक्निकल नॉलेज के बारे में जानकारी देता रहता हूँ। इसके अलावा भी मैं अलग अलग जानकारियाँ मैं देता हूँ। जैसे कि अभी मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ कि एक सफल यूट्यूबर बनने के लिए जो लोग नए हैं वो कैसे हम अपने चैनल को मोनेटाइज करें, इसकी जानकारी दे रहा हूँ। तो ये मोनेटाइज हो गया। इसके बाद आपको समय समय पर YouTube के द्वारा समय समय पर आपके जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है जिसके ज़रिए आप ये YouTube Channel बनाए हो, समय समय पर मैसेज आते रहते हैं। आपको YouTube कंपनी की तरफ से आपको मैसेज आएगा कॉन्ग्रेचुलेसन वगैरह का। जैसे फर्स्ट टाइम मेरा मैसेज आया था, जैसे मैं हंड्रेड सब्सक्राइबर जब कंप्लीट किया था तो उस समय मुझे कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आया था। इसके बाद वन थाउजेंड सब्सक्राइबर कंप्लीट करते ही मैसेज आया। चूँकि मैं अभी चार हज़ार जो घंटे का जो टारगेट था वो पूरा नहीं कर पाया था, तो इसलिए सिर्फ वन थाउजेंड सब्सक्राइबर का मैसेज आया था। फिर जैसे ही चार हज़ार घंटा पूरा हो गया उसका मैसेज आया और मैंने मोनेटाइज के लिए अप्लाई कर दिया। उसका एक अलग प्रोसेस है मोनेटाइजेशन का भी, उसके ऊपर भी मैं वीडियो आपको शेयर करूँगा इन फ्यूचर। उसके बाद जैसे ही मेरा वीडियो मोनेटाइज हो गया, ये सारा चीज़ हो गया, उसके बाद 2000 जब से सब्सक्राइबर हुआ उसका फिर से अलग मैसेज आया। इसके अलावा 5000 घंटे मैंने कंप्लीट किए तो उसके मैसेज आए। One lakh twenty five thousand viewer मैंने गेन किए तो उसके मैसेज आए। एक चीज़ और बता दूँ पेमेंट के बारे में। YouTube Channel बना लिए हैं, मोनेटाइज कर लिए हैं, मोनेटाइज हो गया है। अब गूगल से जो पिन आता है वो कैसे आएगा, इसके अलावा आपका पेमेंट, फर्स्ट पेमेंट कैसे आएगा वो मैं बता देता हूँ। तो मैं इसको टेक्निकली अभी नहीं बताऊँगा, टेक्निकली मैं बाद में सारा चीज़ आपको सिस्टम से कैसे करना है इसको वो सारा नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। अभी सिर्फ मैं ओरली बता रहा हूँ।
तो जैसे ही आप दस डॉलर आपका वीडियो जो चैनल जो है दस डॉलर गेन करता है तो गूगल की तरफ से पिन वहाँ से सेंड कर दिया जाता है। जो आपने एड्रेस डाला है जिस पे आप मंगाना चाहते हो पिन, उस पर वो भेज देता है। आफ्टर फोर डेज़ या विद इन वन मंथ आपका की आ जाता है, है ना। उसके बाद जो आपका फर्स्ट पेमेंट है वो उसके लिए टारगेट है कि जैसे ही जब आपका चैनल पूरा कंप्लीट हंड्रेड डॉलर कंप्लीट कर लेता है तब आपका वो जो फर्स्ट पेमेंट है वो आता है। ये कंडीशंस है। तो अभी मेरा अभी फर्स्ट पेमेंट नहीं आया है और मैं अभी हंड्रेड डॉलर कंप्लीट नहीं कर चुका पाया हूँ, लेकिन बहुत जल्द ही आप लोग के चलते मैं ये कंप्लीट कर लूँगा। तो मैंने सोचा अभी फ़िलहाल मुझे एक कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज आया हुआ था one lakh twenty five thousand views का मैंने गेन किया है, तो उसके लिए मैसेज आया था। इसके अलावा पाँच हज़ार घंटे मैंने कंप्लीट किए तो YouTube की ओर से मुझे एक मैसेज आया, ईमेल आया, ईमेल के ज़रिए मैसेज आया कॉन्ग्रेचुलेसन का। तो मैंने सोचा कि आपको ये शेयर करना ज़रूरी है। मैं आप सभी व्यूअर, बहुत सारे ऐसे व्यूअर हैं जो कि इसमें यूट्यूब यूट्यूबर भी हैं या बहुत सारे व्यूअर ऐसे हैं जो youtube Channel बनाने की कोशिश में भी लगे हुए हैं, है ना। तो मैंने सोचा कि चूँकि आप मेरे पुराने व्यूअर हैं तो मैं आपको ये सारी बातें, जो भी फैक्ट्स हैं या जो भी टिप्स हैं इससे रिलेटेड, ये सारी बातें मैं इस चैनल में शेयर कर सकूँ। इसके बाद दोस्तों मैं फाइनली बताना चाहूँगा कि आप जैसे youtube Channel का नाम क्रिएट कर लिए हो, अब आप सोच रहे हो कि नहीं मेरा ये youtube Channel का नाम सही नहीं है यार, मैं इसको थोड़ा सा चेंज करना चाहूँगा, तो आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आप मोनेटाइजेशन होने के बाद भी अपने चैनल का नाम चेंज कर सकते हो, लेकिन ये ध्यान रखना है कि आई होप तीन से दो से तीन बार शायद ये चेंज होता है और एक चेंजिंग के बाद नब्बे दिन के बाद ही दूसरा चेंजिंग आप कर सकते हो। इसको आप गूगल करके भी जान सकते हो या मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके ऊपर भी बता दूंगा आपको। तो ये सारी बातें थी जो मैं आप सभी के सामने शेयर करना चाहता था। तो आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी जो मैंने दी अभी, नए यूट्यूबर बनने से लेकर जो लोग चैनल बनाना चाहते हैं उन, उनके लिए, इसके अलावा क्या-क्या कंडीशंस है, अपने वीडियो को कैसे वायरल करें। और एक और लास्ट में बात है, आप सफल यूट्यूबर बनना चाहते हैं, अपने वीडियो को वायरल करना चाहते हैं, इसका और कोई तरीका नहीं है, सिर्फ एक तरीका, एक ही रूल है, सिर्फ और सिर्फ आप अपने वीडियो पर ही फोकस करें। इधर उधर की कोई बातें ना सुने कि किसी का कॉपी करके पेस्ट कर दें या ये कर दें वो कर दें, ये सब कोई बात नहीं है। आप अपने वीडियो पर फोकस करें, अपने वीडियोस के कंटेंट पर ध्यान दें, किस तरह से दूसरों के सामने मुझे इसको रिप्रेजेंट करना है ताकि वो बंदा एक्साइट हो और वो दूसरों को भी सेंड कर सके, शेयर कर सके। यही मेन रूल है इसका वायरल होने का।
तो आई होप दोस्तों मेरे द्वारा ये जो जानकारी दी गई है आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों यदि जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को अपने दोस्तों के बीच में जो लोग नए यूट्यूबर बनना चाहते हैं और जो लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं उनके बीच शेयर कीजिएगा। और जो भी दोस्त इस चैनल में नए आए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। कोई भी अगर मेरे द्वारा त्रुटि बोली गई हो तो उसको कमेंट कर सकते हैं आप। तो मिलते हैं दोस्तों नई जानकारी और नए वीडियो में। धन्यवाद।